और जितने भी लोग इस शो का भी इस मोमें पर देख रहे हैं आप सभी लोगों से निवेदन है कि आप सभी लोग अपना-पना रिस्ट वाच हमारे साथ शेर कीजिए ताकि हम आपका अनेलिसिस कर पाए हम लोगों ने अलेडी पिछले वीग भी इसी सिमिलर तरह का वह वक् और जाधा अनलेशिस करेंगे और काफी सरे वाचिस को अनलेज करेंगे मेनवाइल आप सभी लोगा स्वागत है और सभी दर्शो का वह वागों इस बीच हमारे साथ और कुछ लोग जुडेंगे जिनकी रिस्ट वाचे हमारे पास अल्लेड आय हुए है लिए में आपका अ वो आर आटी वाच चालू है और हर बार दो सितीन मैने के अंतराल में हमारा एक और एक बैच आता है तो यह हमारा 16th बैच है और तो करेवन 58 लोग इस बाच्छ में पारिसिपट कर रह है अगे तन्वी can you add someone तो हमारे पास संकेत दिशपांडी जी संकेत जी क्या आप हमको अभी सुन पा रहे हो are you able to hear us right now yes sir I can तो आपका watch हमारे पास आया हुआ है और 2 मिट के अंदर मैं आपका watch जो है डिस्प्ले गरूँआ था कि हमारे जो आपकी watch analysis कर पाए इसके पहले मैं आप लोग आपसे पूछा जोओंगा कि आपको wristwatch analysis के बारे में कैसे पता चला and what do you think about wristwatch analysis actually मैं YouTube पे काफी सारे आपकी वीडियो से देख रहा था तो उसी के बारे में मतलब wristwatch के बारे में मुझे आपकी वीडियो से ही पता चला और फिर explore करते करते कि आज मुझे पता चला आपको आज मितलब analysis करना आपको मिलेगा तो उसी हिसाब से मुझे पता चला awesome तो क्या आपने भी हमारा basic जो रहता है introductory lecture क्या वो अपने अल्लरी किया हुए no no अभी तक नहीं basic भी नहीं किया हुए और आपने फुल कोर्ट भी नहीं किया हुए और किसी और तरह का वरक्शॉप हमारा से और रही किया है are you our student by any chance I think I think मैंने आपका graphology का भी एक यह देखा था so I think तभी शायद से मैंने एक दो एक दो I think chapter में ने पढ़े होंगे I think so तो graphology की वक्शॉप में आप थे इसका आपका यहना है okay nice to know चलिए आपकी wristwatch करते है जहां शुरू करने के पहले एक छोड़ा सरी question आपके लिए कि आप किस फिल्ड में और क्या काम करते हो so basically I am into creative field so मैं business चलाता हूं I am into photography and video proofs business और हम सभी प्रकार के photography और video services अलग-अलग sector के लिए provide करते हैं okay great nice to know चलिए आपकी wristwatch को देखते हैं कि क्या कहता है wristwatch आपके बारे में तो यही wristwatch आपका रखरेक जो आपको अभी display हो रहा है this is the one yeah absolutely absolutely great awesome हमार पस तीन panelists एक है नलिनी रावल जी अंजली हरक और निशा सिंग तो बुली आपसे कौन इनके बारे में कुछ कहना अचाहेगा इस मोंड़ अभी इस who would like to go first sir yes just anjali ji बुली संकेची namaste good evening good evening good evening आपका watch देखते ही मुझे यह पता चला के आप बहुत organized हो आपके काम को बहुत organized रखते हो जैसे weeks का भी आपका प्लान होगा months का भी आपका प्लान होगा you are a very emotional person और आपको ऐसा लगता है कि बिना बात की आपको समझ जाए to the point आपको यह अचा लगता है कि कोई मुझे समझ ले तो वह अचा है कि शायद आपके profession में इसे होता हो तो संके जी से पूछना चाहेंगे कि किन-किन चीजों को वह समझ पा रिलेट कर पा रहें तो संके जी आपको समझा है और क्या खा absolutely bang on on the point तो अच्छा very nice bang on होगा इस पर से कौन से चीज है जो जिसको जानके आप हैरान हुए कि यह कैसे पता चल गया तो थोड़ा emotional का question आप यह लिटल बिट वाटिकन से जानने के कोशिच कर रहा हुए emotional अवाज नहीं है सखीची आप देर बितास hello hello जिकिए अनका निशाएद नेटिव का प्रोब्लेम है hello yes hello can you hear me yes now we can hear you yes exactly जो और गनाइजड अर्गनाइज का point बोला और डेली मेरा एक routine रहता है एक schedule रहता है उसे के सबसे हर का एक दिन हर का एक week हर एक महिना मेरा एक plan रहता है so that was a nice thing और इन्होंने मतलब शाहिद बता है नहीं पर इनका यह भी कहना था कि आप अपनी पढ़ाई लिखाये के लिए लेके बहुत ज़दा और अर्गनाइजड़ों मतलब आप अपने skill को upgrade करने की कोशिश बहुत करते हो और उसके लिए आप properly plan बनाके उस चीज़ को upgrade करने के लिए तैयारी करते हो कि है चलो यह week में आम लोग यह चीज़ के लिए अपर काम परेंगे यह पढ़ेंगे यह लिखेंगे और यह सब सीजह हम सीखेंगे हैं मैं रेटर हो यह संकेट जीज़ करते हैं जो भी काम लेते हैं उसको premium तरीके से डेलिवर करने के लिए आप बहुत अच्छा effort लगाते हैं चाहे डेलिगेट करना हो लेकिन आपको premium डेलिवरी देना होता है और आप organized तो है ही साथी साथ मुझे यह पता चल रहा है कि आपको prioritization की थोड़ी issue आती है कि करते बहुत कुछ है और अर्गनाइजड है बट कहीं ना कहीं वो जो चाहते हैं वो को नहीं पाता है प्राइटिजाशन की वज़े से येस इससे मैं 75-80% मैं agree करूंगा थोड़ा सा मतलब कभी-कभी prioritizing का थोड़ा सा issue रहता है बट I make sure कि जितना जादा किसको priority देना है किसको ये करना है तो हमें जादा से जादा कर सो और इनका ये पॉइंट बड़ अच्छा था कि आप डेलिगेशन करने के बाद last में आपको काम अच्छा करने के लिए कभी-कभी खुद ही काम करना पड़ेगा कि अप कही बार किसको करबात रहा थेखिए कि लाद नथे लमकाइब से लाइज रीओर इस अबड़र अधित्याद करने कि लाद अन्त में अन्त में आप अप बैठ ज़ाओगे बोलेगे इनफ बड़ेज लेट अशड़ा कि अब अधित्जावा अन्त में आप अबुद ह त्रवेसे वैं प्रिफोले करें थुछ बाज वैंटी हैं चोटी चोटी चीजो में बहुत ज़दा बिजी है साधि सात मिए्पीज है यहाँ है सबस्क्तिज बस्कार आप व्लाच्प लुट बाजडा में देलेन जा है कि इस वाच में इनके फिल्ड के बहुत नामचीन लोगों को पहचानते हैं और यह मतलब इस लाइक जो बहुत जादा युनीक लोग है जिनका डेफ्ट काफी अच्छा है जिनका नॉलेज काफी अच्छा जिनका एक्जिक्वेशन काफी अच्छा है नामचीन लोगों के बीच में जो इनके इनकी पहचान है बहुत अच्छी है जैसा लग आपको मजा या बहुत ही सर बहुत ही जारा मजाया और मतलब फिर से I would like to say that I have discovered myself newly so that's that's a great thing thank you so much all the all of the panelists thank you so much thank you very much for joining us thank you so much thank you very much for joining us हमारे क्या कहते है हमारे मतलब कम्यूटी में सी है और already he's a he's from the community of graphology graphology के काफी एक उंदा स्टुटेंट है बहुत पढ़ाई करते हैं पढ़ाई करके वो आते हैं और मुझको जब पहली बार उनने जॉइन किया था तब मुझको ऐसा लगा नहीं था कि वो जॉइन करेंगे पहली बात तो मतलब he was too inquisitive he's asking too many questions he was also asking about the value और वहां पर मुझको लगे शायद उनहीं जॉइन करेंगे नहीं जॉइन किया तो let's welcome विपीन यादो जी विपीन जी welcome to the show thank you sir thank you so much आप काफी दुनों से इंतजार कर रहे थे कि कैसे कब आपका watch analysis हो तो yes how was your experience with graphology up till now विपीन जी कैसे लगर आपको graphology का पढ़ाई हमारे साथ करते समय है आप mute can you unmute before you speak ज्यादा दिन तो नहीं हुआ है लेकिन बहुत अच्छा experience है sir और बहुत ही अच्छा लगड़ा है पढ़के इवन मैंने course एक बार पूरा देख भी चुके हैं और कर भी पार रहे हैं कुछ analysis भी कर पा रहे हैं तो बहुत अच्छा लगड़ा तो खासकर आपका support है sir जो मैंने कहा कि शुरुआत में मुझको ऐसा लगा थी आप जॉइंड नहीं करोगे जिस तरह का आपका reaction था जिस तरह के questions थे तो आपको भी ऐसे लगा था उस समय पर कि शायद आप नहीं आओगे तो इस समय तक तो से ओर थे कि हम जॉइन नहीं करने वाले हैं क्योंकि हम खोज रहे हैं क्या खोज रहे हैं खुदी नहीं पता हैं इसलिए cross-question जादा था हाँ cross-question जादा था in fact मैं इनको mute कर दिया था उस समय पर मैं बोला यार ऐसे प्रेशनों का उत्तर थोड़ी ना देता हूँ ठीक है glad to see you in the community ओके चलिए इनका जो wristwatch है उसका analysis करते हम लोग let us learn what अच्छा ये जो आपका wristwatch है वो आपका इस तरह का wristwatch है कि इसको digital है और digital wristwatch में जो face है वो आपने हिसाब सब सेट कर सकते हो तो आपने जो face set किया है कि इसी को आप हर बार हमेंचा यूज करते हो नहीं से ये recently purchased किया है उसे तारी को ही purchased किया है ओके उसे पहले ये वाला वाज वह वाला भी हमने photo भेजा है ये वाला वाज से उसे पहले पहन रहे थे अच्छा वी DJ ओके अभी कुन सा पहन रहा है अभी जो डिस्प्री वही पहन रहा है ये भी दोनों mix करके चलता है अच्छा दोनों mix होगे होता है ये आपका आप से सबसे आपका कहना कि ये आपका नया वाच है अहां से नया वाच है और ये कितने दुन से आप पहन रहे हो लगबग एक one week से सर वन वीक ठीस और किस फिल्ट से काम करते हो अप किस फिल्ट में मैं Ministry of Home Affairs में एक secret agency में काम करता हूँ ग्रीमंतरा ले भारत सरकार में. ओक, वाँ, आउसम. येस, बुलिए कौन अनलिस करना चाहिए पहले? नली जी आप सी शुरुवात करते हैं. या अपने ही जो है कम्मुनिटी के व्यक्ति है, तो आप ज़रा खुल के अनलिस कीजिए, डरिये मत. नली जी बुलिए क्या लग्तव को वाज देखे हैं? अनलिस कीजिए, नली जी. इनकी परस्नालिटी बहुत अच्छी है, ये कमांज रस्पेक्ट. ये इस वेरी फोकुस्ट अपने काम को लेके, अट अट दे सेम ताइम, ये वेरी अलूफ. अलूफ, अलूफ, इन दे सेंस? जी ये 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 वेरी बहुत अट अट रस्पेक्ट. लोगों में एक तरह से बहुत अलूफ रहना मतलब थोड़ा सा दूर रहना रिस्पेक्ट के लिए. इनका मैं कहने का समझाता हूँ, इनका कहना है कि आप उन लोगों से ज़्यादा घुलमिल पाओगे, जो लोगों ने कुछ अचीव किया है, इनको कुछ नॉलेज है, इनका कुछ बेस है. आप आसानी से किसी में रखते के साथ ज़्यादा घुलमिल नहीं पाओगे, ऐसा उनका कहना है. नहीं, यह राइट है, सही है, साथ है. आपने मेडिटेशन भी रेगिलरली शुरू किया है, ऐसे मुझे लगा, वो मुझे लगा कि मैं आपको पूछ हूँ, यह सच है कैसा? आपका शायद उसके लिए भी एक मतलब आपका फैमिली में यह ऐसे ग्रूप भी किया होगा आपने के, जहां पे आप यह सब अक्तिविटीज भी करते हैं. यह थोड़ा लंबा दीन से चल रहा था, लेकिन बीच में आइडियल हो गये थे, तो हां, अभी उसमें थोड़ा एक्शनेट हो एक्शन लेने के लिए, बतलब आएक्शन लेने के लिए आप तयार रहते हैं हमेशा कि हां, अगर काम कोई आजाए, वो बहुत पैशनेट ल आप ति तव आप गयाओ कुछ नया ऐसे सेरीज करीद आए या चुछ जीम जोइन के दैट । आप लोग नहीं मतलब योग जन पी शने कम क्लब या किया जें क्या आप बहुत है, क्या डिशन आप लेने के लिए उसके लिए बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के कपड़े, प्रिमियम क्वालेटी के शूज, प्रिमियम क्वालेटी के अशेशरीज खरीदे वो दिख रहा है वाक्के वाक्ट है तो आपके वाच्च में आ गया है वो इस निशाजी बुलिए विपिन जी आपको silence में काम करना पसंद है कोई distraction ना हो और आप बहुत ज्यादा logical thinking में believe करते है clarity of mind आपके लिए important है और कभी-कभी यह है और निशा जी और कुछ और क्या गहना चाहेंगे यह अभी काफी और गनाइज तरीके से लर्न भी कर रहे हैं कुछ नया नया सीख रहे हैं कुछ दिनों से ना वो कही पे trip plan कर रहे है मुझको नहीं पता कि किदर गावट ही इस ट्राइंग टू प्लान सम ट्रिप विद क्या कर रहे हो किसके साथ जा रहे हो क्या प्लानिंग कर रहे हैं ड्रीप कर रहे हैं लेकिन प्लान कर रहे हैं लॉटिश्च वह सकता है मुझको लेकिन आशे को इस अशने का ना फिर ठीक कर निए तो मेटेशन करोगी तोने में सेख और चली ग्रेट और और प्लानिंग बहुत अच्छा है इनका है अभी इस मोमेंट पे न यह अपनी शारिक शंता को यह इनर्जी को बढ़ाने के लिए महनेच जाधा कर रहे है वो बहुत प्रॉमेनेंट और डिफेंट तरीके साया हुआ है तो उन्हें ने कहा भी कि जिम चॉलो किया उन्हें तो कभी कमिटब ही अपने काम के लिए हाज़ वरकिंग हैं हाज़ वरकिंग में कोई डाउट नीजै करते हैं अ प्लस आपकता है किसी के साथ बहुत प्यार से बूलते हैं को सिस्क्रते हैं अब यह तो कोशिश करना शुरू करती है कैसे लगा आपको बीबी जी मज़ा है नहीं बहुत अच्छा लगा सर इसको कंटीनियों करना चाहिए वाच को या क्या सजिस्टन है सबसे बड़ा प्रॉलिम जो मुझको दिखाए दे रहा है को कि अफर्ड से नॉलेज सा लाइफ में वो चीज़ नहीं हो रही है जो हुनी चाहिए उस लेवल पर नहीं हो ly네 जिस लेवल पर होनी चीछ competition होना जी है और यह सर वो है बाकि तो कह सिधी सिधी लाइब के लिए तो चल जाएगा बट ग्रोध के लिए उतना अच्छा निए जाने के पहले आप सभी जो है विविवर्स हमको अल्रीड जोती मेनन इशाख नना और रंजी सिंग असमिता अकुमारी राधिका गूपी आप सभी लोगों का और सिस स्टार आप सभी लोगों ने जो अपतर कमेंड किया उसके लिए धन्यवाद थैंक यू वरी मच और आप लोगों की अगर आपके मनुवे किसी तरह का क्वेशन या डाउट आ रहा है तो आप बुलेगा और जिन लोगों अपना खुद का वाच अनलिसिस करवाना है आप सभी लोग तन्वी जी को को ओडिट कीजी तन्वी जी इस को ओडिनेटिंटिंग विद पीपल वोट वांट तो पैनलिस्ट का भी मैं एक रीक्वेस्स मेरी तरफ से आप सभी लोगों को कि आप जब अनलिसिस करो तो अनलिसिस करो हम लोग ऐसे थोड़ा सा जो है न डाउट में मत करो जो है बोलो बिंदास को कि इस अभी हमारे स्टूइन्ट ये मोस्स आप देम और जो नहीं है वो हमा कर पाएंगे और चलिए देखते हैं कि किस तरह चुन्ता अनलेसिस होता है जो आपको समझ रहा है जो आपने सीखा है उस साइंस को एनलेसिस करते समय पुरे जोशो खरोश के साथ बहुत कॉन्फिदेंट के साथ कीजिएगा जदा डाउट में मत रिखें कि आगर आप डाउट में रहेगे तो मैं भी डाउट में आता हूं ठीक है ओके तो वी हाव ब्यूटिफूर वाच वित अस आफ अरे नली जी आप अच्छा हो ना आप यस जोती जी ये जोती जी वेलकम तो दर शो लाइव शॉवर रेस्वा जानलेसिस्ट यस थैक यस तो आपको इस साइंस के बारे में कैसे बता चला जोती जी Sir, मैं एक बार मुझी आपकल साइंस में बात इंटरस्ट है और मैं यूट्यूब रंडली चेक करती So I accidentally hit up on your YouTube, so thoda interest laga, then I started googling about you, to know more about you, so both interest and I think you had a short term course, I enrolled in that but unfortunately, I couldn't be But like in your emails all times it was coming to me, so I think 2-3 days I think last week, I just entered your YouTube and I love the way you said lot of things, you know everything is time, which is very true Because we run after so many things, so time के बार में कभी क्लिक नही हुआ, so that's how I got interested Then I think two days back you had Zoom also, so maybe I had interest in that and then Tanvi like she was in touch with me, I liked her service, so I thought okay, I want to learn this Yes, amazing, amazing, thank you very much for joining us today, let us see, kya रहता है इनका रेस्ट वाच्च So you said you hit our channel accidentally right? Yes sir So after that, it was damaged by that Sir, this watch is actually my husband's watch, he is watching us क्यूंकि मैं उनको बोल रहे थी इसके बार में I don't wear watch, तो मैंने ये watch उनके लिए मैंने गिफ किया है दो तिन दिन पहले Okay, husband का वाच्च है, क्या करता है husband? Yes, husband is in to construction or education skill, you can be honest okay sir, you can be honest and you can tell it We are always honest, in fact we are so honest that people speak us that we are blunt, speak about us as a blunt person So we will be very honest and we will always say what we are in mind and we will always say what we are in mind Yes sir Yes, first of all, I will give you a chance to tell them what we should say Yes, Nisha ji, say Jyoti ji, आपके husband थोड़े ज्यादा emotional है Yes And उनको strangers के साथ में भी बहुत easily gel हो जाते हैं, किसी से भी बात कर पाते हैं Comfortable रहते हैं और बहुत कुछ वो सीखना चाते हैं और बहुत सरीके से organized रहते हैं कि new learning के लिए को कुछ सीख रहे हैं आपके husband? मेरे जानकारी में तो नहीं सीख रहे हैं लेकिन I think at the moment he is learning He is watching you talking So probably yes, maybe He is very hard working Haan, इनका कहना ऐसा है Being a businessman, normally people only focus about their own business But not your husband आपके husband को बहुत सारी अलग-अलग fields की जानकारी है उनका interest का जो दायरा है हो बहुत बड़ा है और हर तरह का knowledge यह वो प्रात करने की कोशिश करता है कहीं पे भी और learning opportunity को नहीं चुड़ता है ऐसा इनका कहना है अच्छा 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 Are you aware? अच्छा इसमें कहता है एक तो ना husbands के बारे में wives ना अलग-अलग तरकी होती है मतलब जनरली जैसे मेरी wife भी करते है कि मैं काम नहीं करता हूं मैं एक जगा बैटके दिन बैटा है तो रहता हो तो अच्छा अच्छा कहना होता है तो कही बार हमारा जो परस्टिशन है वो बहुत ज़दा जो परस्टिशन हमारा हमारे पास एता है और यह आपनी कब दी यह वाच अपनी गिफन को? मैने आपका अनालिसस देखती के बाद आइ गोट पो हिम अच्छा मतलब कितने दिन पहले दी आपनी बीबीवीक अच्छा इन बीवीक तो अभी तो उनके लाइफ में मानिफेस्ट होगा क्यूंकि उनने खुदने छॉइस नहीं किया इसमें जाधाता तर इसका अनालिसस अमना ऐसा कर पाहेंगे because you have chosen this watch you are interested, you are looking you want to meet a lot of people you want him to be active you want him to be very affair oriented you want him to take a lot of actions for going out and meeting other people so this is how you do it so what will it happen because they didn't wear it but you took it, you took it in your mind so this is how you do it so this will be more of your yeah, whatever you are saying she is 1000% right correct, this is how you do it that the planning is a lot of work in the house but people who are just planning, but they don't take the effort to do it yes or no? yes, yeah, agreed yes, Anjali ji, say yeah what do you think, leave your husband what do you think, what do you think what do you think, what do you think you think, what do you think, what do you think will be starting so the effortseload started at the end of the day then that will be able to complete him just like... you would interest his self-image would be very good feeding himself keep themselves that's what you are feeling for him even though he is presentable remain비バージャ focussed on himself focussed on himself और वो सिलेक्थावलों से बाद कारे हूंगे। यह एसए चाहते हैं कि वो सिलेक्था लोगन से बात करें जहांad पर उनका ग्रोथ आइस एसम अब हे हैं आपको चाहिए। अग्रस्ट अजिल फटोड़ज़ milli करेंदीछ पाता हूंगे। बीजिए, मैं अपने अपन को देख रही हूँ महापे, मैं अपने वग्र को देख रही हूआ, भुड़ भुल की और इसमें एक बहुत खालसियत है, आप दोगों ने दिखा होगा निश्या जी अंजली जी, इस वाच में खालसियत है कि ये वाच पहनने वाला जो व्यक्ति है वो खोकला रिलेशंशिप कभी नी बनाएगा, वो बनाएगा ऐसे रिलेशंशिप ही जहां के बहुत ज़दा व कि इस रिस्वाच में भी आई हुए और इफर्ट्स भी बहुत लेते हैं ना सर ये जितना बोलते उससे ज़्याधा डिलिवर भी करते हैं ये आरे मैने जिस्वाटेवर ये तो एक बार हां कहने के लिए दिस बार सोचते हैं तो पिर जी जान लगा कि उसको करना है वो देन बहुत अच्छी बात लगी इस वाच वह जाए कि यहां पे नहीं ये वक्ति बहुत आसानी से दूसरों की बातों से डिस्टर्ब नहीं होता है तो रह एसा है कि वेक्ति जो है वो मतलब कहते हैं कि लोग कुछ भी बोले, the person will listen, but doesn't mean that he will get impacted or influenced or will react. तो ये सबसे अच्छी लगी है, क्यों कि हम ऐसे नहीं है, हमको कुछ भी बोले तो हमको बुरा तुरंद लगता है, लेकिन ये वाच को पता है कि मेरी strength क्या है, मेरी weakness क्या, और किस चीज के लिए मैंने react करना चाहिए कि इसके लिए नहीं करना चाहिए, तो ये बहुत अच्छी एक बात आप में, क्योंकि आपने ही सिलेट किया ये watch. आजी, सब मुझे एक question है आपके पास, when we buy a watch for somebody, तो वो अपना character हम लोग उनको देते हैं ना, तो ऐसा है, इसके उपर एक पूरा chapter है, gifting of the wristwatch नाम से, तो gifting of the wristwatch में हम लोग पूरा सिखाते हैं कि जब आप देते हो, तो सामने वाला के साथ आपका क्या relationship बनता है, फिर सामने वाला उसको पहनता है, नहीं पहनता है, किसी ओर को देता है, गुम जाता है, फिर बहुत साथी variations में आड हो जाती है, पर एक बात तो है कि हम आप, जब हम लोग select करते हैं, तो कहिना कि हमारी personality का एक अंश हम उसको दे रहे हैं, तो आफ्टराल हम को वही पसंद आएगा ना, जो हम हैं, तो कहा है? प्रोग्राम के अंदर और मेरे साब से अभी नरिनी जी वी वापस हागी है नरिनी जी वापस आगी है वस इस बीगाद नेटवर्क यूर आउट? वह अभी नेक्स जो आनलिसिस है वो दथ सी कि किसका है हमारे पास शिवानी शNew economy का स는पल आया है शिवानी आनन जी का संपल आया है जोती मिनन का तो हमने कर लिया है तो लग शी वнаком शेच्त। अंधर ऑप य जेस जोईड जिए ?? धैस शिवानी जी। वेलिकम टूप रिस्ट वाच अनलिस लाइव तो आप शोणी आपको इसे परदा चला इस साइंस के बारे में और इतने दिनों से आप इस साइंस के बारे में जानते हो आते हुँआप स्घिनल टैपको और sujet थे इस था अदैर सुए शचर रख वाट तो कई आपने दोन हुआछ डूल के अथा फर आट की है जो पर इस प doen Oh otter यहां जी वे टो ने वी जवे टेंट करिया हैं अभी जो हमारे बाच में शिवानी आनन्द वो आप नियो राइट? I am I am the only one sir, मैं ही नू तो आप यूँ हो, okay so you are there in the both of courses or you are joined one course? Sir, मैंने रिस्वाच अनालसिस में अन्रोल कर लिया है. मतलब, I'm attending the course or handwriting signature के लिए अन्रोल कर लिया है, but I'm yet to make the full payment. Okay. So, welcome to the show once again. I'm just going to listen to you again at nine also. Correct. So, मैं चाहता था कि बाकी लोग भी हमारे जो अभी सीख रहे हैं, वो लोग भी आ जाया है, कि लोगो पता जिले कि कैसे एक उनिक तरीके से चिजोगा अनलसिस होता है. Yeah, I really appreciate this platform. Actually, आपका पहला पार्ट हुआ था, Sir, so I was not able to get my wristwatch analysis, but उससे भी जादा. What I appreciate is कि आपकी जो previous batchmates है, your ex-students, I can say. So, I mean, they are doing a good job. So, I was very glad that in the coming days, you know, I have a hope. I may be at the beginning. There is nothing called as hope in our system. If you really are with us, you will definitely learn to do the analysis. इन सभी को डर लगता था, आज या अच्छा अनलसिस कर लेते हैं, और दूसरा, दूसरा यह कि, लेखे, यह ex-students नहीं है मेरे. Okay. They are still my students. They are always with us. We are always with them. तो जिन्दगी के किसी भी मोड़ पर कभी भी उनको हमारी ज़रोत पटेते हैं, तो हम हमेशा उनके साथ ही है. चलिए, तो चालो करते आपका अनलसिस, कौन कहना चाहेगा आप मेंसे, वो इलाग तो स्पीक. नली जी, आप कहना चाहोगी, अब जी, तो आपका अनलसिस, तो इनका कहना है कि आपका अनलसिस, करने का तरीका खाफी अच्छा है आप अपने काम को अपनी पढ़ाई को अपनी लाइफ को बहुत और प्लैनिंग करके चलते हो और प्लैनिंग के इसाब से you are able to implement a lot of things in your life. I try to do it but I do not usually succeed. I mean मैं कोशिश तो करती हूँ काफी organized रहने के लिए but वह नहीं हो पाता है तो यह पी जो है आपका planning कैसा है तो और इंपलिमेंडेशन या सक्सेस की लिए भी आपको भी साइंस के वारन पता है तो सक्सेस थोड़ा सा काम होगा लेकिं फिफ्टी-सिपरसंट आप इंपलिमेंट कर पाते हो जो या प्लैन करते हो पार्षिल राइन धर्या प्लीस आप खोशिश करते हो अच्छी लिए टो एट आप उस पे वी फोक कि कोशिश करते ही हो और आप इमेज अच्छी वनी रहे उसके लिए आप थोड़ी मेहनद लेते हो प्रेजेंटेबल रहते हो हमेशा खुद का खयाल लग पाते हो मुझे से रखना चाहिए that you are able to do but you are a very busy person, आप बहुत busy भी रहते हो, sincere हो, compromise आपका comfort आपपड compromise करते होंगे जब आपको काम अगर आता है कुछ आपके पास तो वो perfection के लिए आप वो comfort compromise कर सकते हो, do you do that? I can say like if I have a task at hand, तो हाँ मैं अपना comfort compromise कर देती हूँ a little bit, बहुत अच्छा आपके रलेशन्शिप में मतलब भहत well-to-do family से आपको, मतलब, relations में भी बहत अचे लोग है, आपके सदरन घर के आप कै सकते हो और आपके बाहर का सर्कल भी बहत premium circle है, मतलब भहत अचे लोगों से आपकी जान पहचान है, जो well-to-do people I do not completely agree to that कि premium circle in my outer circle or in my family this is not the case really ऐसा नही है and what are you doing मतलब आप सीख रहा है और इसके अलाब आप क्या कर रहा हो शुवानी जी I am a teacher by profession I am teaching in a school okay तो आपके वैसे पहचान होंगी अच्छे teachers जो होंगे अच्छे जो knowledgeable people है and you like to be with them selective people के साथ रहना भी आपको पसंद होगा जो knowledgeable है अच्छे है उनके काम में I am selective I am selective to this is what I mean great, very nice, good analysis तो इनका analysis का जो में मुद्धा ता वो था कि personality development, personal development और जो presentation है उसके लिए आप हमेशा काफी ज़्यदा effort लोगे जिसके लिए आपने हाँ खाँ और जो कि बहुत अच्छा है आपको लाइप में और आपकी personality बेगे इस निशा जी आपके analysis है वो premium लोगों के साथ में या premium जगा रिफर करते हैं जैसे yoga center अगर हो या कोई institute हो no actually health is one part which I am sort of neglecting you know I want to work upon it but मेरे ना efforts almost zero है in the field of health इनका कहना है कि जबे भी आप efforts करोगे gym membership join करोगे तो बहुत अच्छी जगा करोगे yoga करोगे तो बहुत अच्छी जगा करोगे तो जगा हमेशा आपको मिलने वाली जो रहेगी वो अच्छी रहेगी ये इनका कहना है कर तो नहीं पोगे वो तो आपका ज़्यादा तर जो फोकस है वो वो पढ़ाई लिखाई पे knowledge को grow करना है या personality को बहतर करना है या intellect को अच्छा करना उसके लिए effort ज़्यादा है जैसा कि आपने कहा कि efforts wise you are more of a work centric workholic kind of person वो ज़्यादा जाएगा बाकी health भी neglect कर रहे हो हो बाकी जगों पे भी neglect नहीं चालो है हमको देख रहा है वापे but that is the meaning of that और दूसरा क्या कहते है उसको very emotional emotional कैने मतलब कैसा होता है कि भावनाओ को समझने वाला भावनाओ को समझ के उसकी depth समझने वाला ऐसा होता है कि लोग सिर्फ emotional होते हैं लेकर आप सिर्फ ऐसे किसी भी random emotions के लिए emotional नहीं होंगे आप जब emotional होते हो तो genuine जो emotional जो genuine जो चीजे उनके लिए आपको feel आता है you come to know whether these emotions are genuine or not and then you react as well तो ये बहुत unique बात है आपके रिस्वाच में जो ज्यादा तर रिस्वाच में नहीं होते हैं are you able to get it right right आप समझे आप समझे ना मतलब बाकी लोग को नहीं समझेगा आपको समझे और मुझको समझे कि मैं क्या खेनी कि कोशिश कर लो I discern I easily discern is it fake or is it real perfect very true very true and Nisha ji और कुछ watch me yeah try to learn many new things yeah but वो बहुत सारी चीशे सिंगी कि कोशिश करते हैं कोशिश हो रही है क्योंकि efforts करते समय she is getting change हो रहा है मतलब यह सीख रहे है, फिर दुसा सीख रहे है, फिर तीसा सीख रहे है, तो not being able to give justice to her potential in terms of learning. She's not able to focus on a single thing. In-depth, क्योंकि बहुत सारी चीज़े सीखने की capacity है, लेकिन एक समय पर बहुत सारी चीज़े आ जाएगी, तो फिर एक चीज़े में वो जो depth आनी चाहिए, जो कमान आना चाहिए, वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा है. Are you getting it? Shivan ji, हम जो कहने की कुछ चीज़े करता है? Yes, sir. Focus keeps changing. Like, you know, एक ताइम पर ये course कर लिया, फिर दूसरे ताइम पर कोई another course for higher studies. So, distraction model दियो जाता है. बहुत जादा. और आपने बहुत जादा सब्यूस्टे है. पुरा stress नहीं पाते है, पुरा focus नहीं गर पाते है. So, Nalini ji, इना, बहुत सारे सब्यूस्टे हैं. I don't know how many. कितने सारे अलग-अलग courses आपने कियो है, Nalini ji, Shivan ji ji? How many more? Sir, as such, local science में तो ये मेरा पहला ही course है, जुसमें मैंने आपके साथ अन्रोल कर राया है. But otherwise, in terms of academics, I can say कि मैंने काफी courses में अन्रोल किया हुआ है. And the count is also a random count, तो कितना count होगा हू? I can say, like, seven-eight courses I have done. So, can you all see it कि कैसे plenty of courses करने की tendency है? और अखड में तो अभी आपका शुरुआत हुआ है. अभी बहुत सिखने हो लोगा है. This is just the first thing. One thing I would like to say, you try to maintain your relationships well with everyone? I do, at least, yeah. You try कि मेरा हर किसी के साथ रिष्टा बहुत अच्छे से maintain कर पाऊ है. I try, yeah. Shivan ji ji, कैसे लग रहा है आपको Restwatch Analysis course के अंदर और आज का ये जो अच्छे साथ अपका हुआ, वो कैसा लगा? Sir, वैसे मैंने जब आपके साथ नरोल किया था, तो मुझे प्रीविज दो बाच्छे की भी रिकॉर्डिंग्स मिली थी. And I was very particular to watch it religiously. मैंने एकी बाच्छ का पुरा आपके प्रीविज बाच्छे के नोट्स मतलब विडियोस देख के नोट्स बनाएं. And I could relate, I could discover a lot of points and जैसे आप करते हैं, not predictions really, but observations you make. They are very appropriate and exact. That's true. And this, I मैंने जब आपकी दो दिन की workshop अटेंड करी थी. So that was also like very new topic for me. And I was very impressed. So मैंने एंड्रोल किया. And as I saw the videos in the batch, so मुझे, actual में मुझे हैसाफ हुआ कि, you know, I mean there is a lot that is that can be discovered through the watch of a person. And entirely change your life as well. Not just watch, but आप पुरी लाफ चापके हैं. So, I mean, this is something that everyone must be aware of. पता नी, this is good or this is bad that everyone is not aware about it yet. But we are lucky among the few. Okay, so तो आपके ये जो सिनियर्स हैं. सिनियर्स मैं कह सकता हू? तो इसका अनलिस अलगा पो? Did you like the way they approached? Because you know the science already. I'm not the science. अपुछ पुएंट, sir. Yes, I could relate it. और पुछ पुएंट मैं आपके प्रिएस वीडियोस को देखता हैं. मैं समझ पारी थी वो क्या, मतलब देखतार कि तारण से वो अब्सरवेशन कर रहे हैं. But few observations that they have made is deeper. जो मुझे अभी तक समझ भी नहीं आई हैं. मतलब how they are able to say that. So, वनी शीद है, I'm going to learn from you in these coming days. Go deeper. Sure. Great. Nice to have you over here, Shivani जी. Thanks to all. Thank you. Thank you. Let me check who is the next person and welcome him. You know, who has a new one? So, Shivani Sharma जी का मुझको वाच दिखाई दे रहा है. So, let me check whether Shivani Sharma is already present or there or not. Let me check it. So, Harish जी मैंने Shivani Sharma जी का वाच आया है. आपको में थोड़ी दर में पार्टिसिपट करने का मोखा देता हूं. Before we add Shivani जी. Before we add Shivani जी. Yes, Shivani, are you there? Yes, yes, yes. Good evening, sir. Good evening, Lord. Good evening, Shivani जी. कैसे वाप और कैसे बता चला आपको हमारे स्रेस्ट वाच अनलेसिस session के बारे में? How did you come to know about this? Sir, कोई YouTube पे देखा था आपका ad. क्या आपने किसी भी तरह का हमारा कोई दूसा वाक्शॉप किया है? जो होते रहते हैं हमारे in terms of? जी, नहीं, sir. ये फर्स वाक्शॉप है जो मैं आपका Arrist Watch का कर रही है. Are you a student already? अभी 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 आप सीकर हो हमारे? या, या, जी, जी, ये 16 बैच में है. Oh, you're into 16 बैच. Great. तो फिर बिना वाक्शॉप की आप में कैसे निरने ले लिया कि चलो, ये साइन्स सीखते हैं. Sir, मुझे बहुत इंटरस्टिंग लगा क्योंकि मैं खुद वास्टू का भी कोर्स मैंने किये हैं कापी. और उसकी प्राक्टिस भी करती हूँ. और उसमें भी हम जो है वो कलर्स का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं. तो मुझे बहुत इंटरस्टिंग लगा कि यहां वाचेस पे भी अगर ऐसा कुछ है ज़कि हम स्टेडी कर सकते हैं, तो चलिए, आपका जॉब जो थोड़ा सा मुश्किल हो गया, वल्द पाटिसिएट्स पेनलिस्ट्स, पेनलिस्ट्स, पेनलिस्स, जो भी लोग आ रहे हैं, हमारे एक्जिस्सिंग स्टुदेंट है, तो आपको थोड़ा सा, यूज थोड़ा सा, यूज यूव आव तो तो विए बैस नाओ, जिनको नहीं पता, उनका अनलेसिस करना एजी होता है, उनको पता है, उनका अनलेसिस करेके उनको प्रेस करना तो रहाता, मुश्किल होता है, चलिए, उभी लग फर्स्टी. अगर। मैं इसे पहले बोलना चाहूंगी यह जो वाच है मेरे हजबन के है उन्होंने ही प्रसंद करी है यह उनके लिए है बाकी लोग दरा म्यूट करेंगे बाकी जो किसी के पीछे से नॉइस आ रहे है कुट्ते का भूक ने का हो अज भी आ रहे है और आपके ग्रेट सभी लोग जो अच्छा चलिए अंजली जी आप से चालो करते है अभी का तो क्या कहना चाहोगे शिवानी जी के हजबन के बारे में हाई शिवानी जी आपके आप तो इमोशनल हो सेंसिटिव हो आपको फरक पड़ता है अगर किसी ने आपको कुछ बोल दिया यह वाट जो है उनके हस्बंड के है अंजली जी आ यह से स्वारी तो वह सेंसिटिव है इस इट करें थोड़े सेंसिटिव है और गनाइजड है अपने उनका ताइम बहुत जाता है पर चोटी-चोटी चीज़ों को करने में उनका ताइम बहुत जाता है उनको सिलेक्टिव लोगों के साथ बहुत जो जो नोलेजबल लोगे उनके साथ रहना अच्छा लगता है उनके साथ रहना अच्छा लगता है काम में बहुत इफ अपने काम के लिए बहुत पैशनेट है और नॉलेज बहुत अच्छा है मतलब पढ़ाई लिखाई में क्या वो बहुत पहले से ऐसे ही थे कि बाद में वो बहुत पढ़ लिखे एक्सपट बने हैं मतलब हाओ इसे हुआ है और सबसे बड़ा जो स्टेंथ है आपके हजबंड का वो है अबिलिटी तो मैनेज टीम तीम लिडर आओ लडी तो इनका जो एक्सलेंट है मतलब कितने भी लोग इनकी टीम में डालो कितनी भी बड़ी टीम हो यह हैंडल कर लेते इनको हैंडले आता है अब समझ पहर हो बागी लोग भी जो तीनों पेनलिस्स है न तो यह बहुत ही काबिल एक वोच है जो आपको सामने देख रहा है यस निशाजी आप क्या कहना चाहोगे शिवानी जी आपके हस्बेंड आपके लिए बहुत ज़्यादा एफ़र्ट देते हैं आपको खुश रखने के लिए मैनत बहुत करते हैं बिचारे लेकिन सक्सेस ने मैनत करते हैं अच्छली जितने भी मैंने किये हैं कोर्सेज वो उनी के कहने पे किये हैं मुझे इंट्रस्ट ए तो मुझे इस पर आगे जलना चाहिए आगे करना चाहिए मुझे तो उनका बहुत बड़ा हात है इसमें मेरे जितना भी मैने अब तक किया है जो कुछ किया है लाइफ में अचीवमेंट्स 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 कुछ भी नहीं लेगे तो आप समझेगे ना सभी लोग में कहा से बोला ना तो यह वाच उनके लिए अच्छी है फिर चेंज तो नहीं करना है अभी सिखो कि आप तो सीखी रहा है तो आपको बताई देंगे हम लोग क्या कैसे चलना कैसे लगा आपके जो सीनियर से उसका पर देख रही हूं कि मैं भी कभी यहीं वेठी होंगी या को यह सिर्ली वाइन आप लोग हरीश पाथिल जी पाथिल जी हमारे साथ है हरीश पाथिल जी आरे देर यह सर ग्रेट तो आप कैसे आप जो है इसके बारे में जानते हो और कब कबसे आप यूटूब के आड से मैंने आपके कोर्स के बारे में देखा था और सुना भी था और अपका एक शो प्री अनलिजेशन का एक लास्ट वीडियो हुआ था उसमें भी मैंने पार्टिसिपेट किया था और मुझे इस बार अभी व तो इसके वज़े से मैं रहे गया वेट कर रहा हूं मैं एक्स बैच में मैं इन्रोल कर पाऊं आपके क्लासे से और सीख सकूँ जैसे आपको और कल्स सांस में पहले से इंटरेस्ट है या सिर्फ इसमें इंटरेस्ट आया अपको सर मैं आल्रेडी ये जो अपना इंडियन कल्चर इंडियन साइन्स है जैसे वास्तु हो गया या फिर मेर्टेशन की तुरू जैसे या इंडियन कल्चर की तुरू वो चीज़ सीखना तो उसमें काफी इंटरेस्ट है था मुझे और मैं कुछ प्लासेज भी कर चुका हूँ उस चीज़ में मतलब लास्ट दो-तिन सालों से वैसे तो बीज मंत्रा मैंने इसीखा था डॉक्टर गौरो शुकला जी किये तूँ जो दिली में है तो ये यूनिक साइन्स है और उन कि गखे जानी नहीं पाए उसमें कितनी एनर्जी ज़स को अगर थीज़ से समझे चीज़ को अगर रूटीन में भी लाए तो काफी जाता एनर्जी उसमें है और उनने काफी करेक्षब में इस चीज़ को रिस्क्राइब किया हुआ और उसकी कुछ रिजल्ट भी हमें आपने लेर्निंग के लिए या किसी भी जीज़ के लिए हर चीज़ आपके आसपास कुछ भी लर्निंग हो चाहे कोई भी meditation classes हो या किसी भी जीज़ के लिए काफी passionate है कुछ भी learn करने के लिए कुछ भी सीखने के लिए जी मैं अच्छा ये बाजू में क्या लिखा है हमाँ पर चार सो दो तीन सो दो सो चालीज दो सो वो क्या क्या मिटर है या क्या लिखा है वाट इस तरह का ये नंबरिंग किस तरह का मिटिंग ही छोड़ दिया उन्होंने उनका लगा कि हम काफी जादा स्थिक्रेट स्रेवल करने वाले मैभी विल कम बैक इन संटाइक चरिए ये काफी इंट्रेस्टी वाचा अगर आप दोगों दिख रहा है न इस वेक्ति किना अबिलिटी बहुत है क्लिष्ट सब्जेट को सीखने के डिफिकल्ट सब्जेक्ट को पढ़ना डिफिकल्ट सब्जेक्ट को सीखना वह बहुत अच्पा इस वाच के अंतर है और साती साथ जो यह कहते न कि अब इन्होंने का था कि टिंदेंसी टेक एफर्ट्स एकन डेक प्लेंटी ऑवेवर्स तो विलकम बैक हरी जी तो हम आपके बारें बात कर रहेते हैं एक तो इस सब्जिट कितना भी कितना भी कठिन हो या काम कितना भी कठिन हो उसको समझ बूचके करने की जो अबिलीटी है वो आप में बहुत अमेज़ने हैं यू कन पुट लोड़ अफर्स एंड यू कन लर्न लोड़ डिफिकल्ट सब्जिट्स वेरी इजी वह आपकी वह अच्के ना काफी बड़ी यूनिकनेस है राइट सर तो जैसे आपने अभी मंत्र को बारें बारें बहुत ज़ाए तो आपका ब्रेंग है काफी अनलेटिकल है और परफॉर्मस करने का अबिलीटी बहुत जादा है मैं आपको कुल सा मिटर है टिक मिटर टिक मिटर टिक मिटर टिक मिटर टिक मिटर क्या बताएगा क्या दर्शाएगा आपको आपको सब्सक्राइब टीटेल में मुझे नहीं मादो पर वहां पर वहां पर टैक्सी मिटर कर से लिखा हुआ था नहीं नहीं सब्सक्राइब नहीं सब्सक बोलिया और कुन अनलेजिस करना चाहता है हरीश जे आप ऐसे टीचर से सीखना चाहते हैं जो नॉलेज़बल है वो उस फिल्ड में उनका नाम है जैसे सर का है उनका कमांड है उनके सब्जेक्ट में ऐसे टीचर को दूल के उनसे आप सीखने की बहुत इच्छा रखते हैं जी मैं ये आप पैसे ही पकड़ा है जूड़ते हैं आप लर्निंग में राइट निशा जी बूलिए आप भी एक आनलेज जो आप बोलना चाहते थे हरीश जी आप बहुत ज़्यादा प्रासेस को इंजोई करते हैं कुछ सीख रहे हैं तो बहुत अच्छे से उसमें फोकस करते हैं बट कही न कहीं आपको रिजल्ट मन चाहा नहीं मिल पा रहा है मतलब इनका कहना ये भी है जो ये रिजल्ट की बात करे तो आप जो सीखते हो तो कई बार आपको सही coach late से मिलता है, सही teacher late से मिलता है, या जब आपको सीखना होता है, वो topic भी आप थोड़ी late सीखो गी, तो हर बार क्या होगा, या तो learning उस तरह से नहीं हो पार है, जिस तरह से आप चाहते हो, या उन से नहीं हो पार है, जिन से आप चाहते हो, तो जो result की यह बात कर रहे हैं तो रिजल्ट हमेशा थोड़ा सा डिमिनिश या खराब तरीके से आपको मिलने वाले हैं एक और चीज में आड करूंगी इनको बहुत रेस्पेक्ट अगर कोई देता है तो इनको बहुत अच्छा लगता है यह बहुत जागा रेस्पेक्ट सीच करते हैं अब ही अमने तिन साल जी बताए निशा जी ने तिन साल चीज आपको बूलिये तो अन्हों ने पढ़ा हम ब्लाएं पर गूरो के बारे मं भला फिर पै रेस्पेक्ट की बारे मिला तो जर्सपेट कीजा बारे हैं व्ला था तो हीजा सभी चीज आप रे पा रएहां यह बह तो दो पॉइंट चीजे बहुत अच्छी लगती है आपको वेसे भी फिल प्रक्राइब अच्छी लगती है और किसी कुछ बोलना है तो यह चली बहुत थैंक इह रुमिच जो इनिए आपको कैसा लगा है अपकी बारे मत ली उनिक चीजे हैं आपके बाट आप काफी ली अच्छा लगा सर्डाइब न cosmos वुक्तु स्यूंट्स नेक्स बैच आया सिख्षिए कि कैसे हम लोग पैसे आप वी लोगा अनलिस कर सकते हो इस बीच जो है हम लोग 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 लेस्स ने रहला लास्ट कोग बाद क्यूकिए अलही गंता हो चुग है यान वाच इस देर तन्मी जो उस विच इस दी वाच और हभी जी ओके तो आपको इस साइंस के और आपको कैसे जानकारी परता चली अभी जा देर जी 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 जो तले गें चीक तु वापस है वो आपके तो आपको यह साइंस के और है कैसे बता चला है अभी जी हलो स्रामाइ ओडिवल यस यह सर आप सब्सक्राइब से पता चला मैं एक दिन स्ट्रॉल कर रहा था है तो ऐसे आपका आड देखा पले तो बहुत मुझे लगा कि यह तो कुछ कॉमेडी है ऐसे को सकता है कि बाद में कुछ वीडियो देखा आपके तो आपके जैसे आपके पार्टिसिपेंट्स लाइक रियाक्त कर रहे थे तो मुझे लगा कि सच में कुछ को सकता है कि मैं वाट तुमें थोड़ा बिलीव करता हूं मुझे ऐसा भी लगता है कि यह भी एक साइन्स हो सकता है कोई भी चिस ऐसे होती कि जो साइन्टिफिक नहीं होती है तो आल थिंस आपके इस और एक पैनलिस आड होना चाहते बभली जारू दैर विलकम तो दो शो बभली जी यू जो ज़िए अरवश्टार सर्य येस सर्व सौरी सर्य यू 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 य सर्फय क्ैंड़ में इन्फो मिशिय ये वाच मैं डिसेंटली एक beauty धो मैं भूमेंस दिटी में वह और अग मिश्टाप्र कंडिंगेकं ज्रू है जी इसå यू शाइएusement का बिसनू happy जनू है क्लाइन को बादके रखने की पॉसिबिरेटी तोड़ी काम है इस वाच में और एक क्लाइन बहुत बड़ा काम ना देती हुए चोटे-छोटे काम में बहुत सव्य लोग चोड़ा काम देने की चैंसे इस वाच में बहुँत पर और यह आप जो काम करोगा अच्छी रेट में करोगा तो रेट अच्छा मिन आपको यह बात है लेकिन लेकिन फोटा काम और वराइटी अब नाट बिन अबल टू होड़ां टू दे क्लाइट यह इसमें बहुत बड़ा मैनेफेस्टेशन तो क्या होना चालो हो चुका है या अभी बाकिया मतलब क्या हो रहा है अभी आपके साथ यह सर अलो यह ऐसा ही हो रहा है या असर बीच बाद थोड़ा कट हो गया था अब वापस थोड़ा रिपीट कर से अच्छा तो एक तो है इस वाच के अंदर की नएने लोग आपके लाइप में बहुत आएंगी जी नएने क्लाइंट आपको मिलेंगे पुराने क्लाइंट क बांद के रखने में आपको मुश्किल होगी छोटा काम आपको बहुत करना पड़ेगा इंसेड़ आफ बिगवर फ्रम वन क्लाइंट यूले लड़ाफ स्मॉल वर फ्रम प्लेंटी अधर क्लाइंट इस तरह का यह वाच है तो मैं मेरा क्वेशन आप से था कि यह आपके सा चोटा मोटा मिल रहा है और अपने प्राइजिंग क्या पता है अप्राइजिंग अच्छा चार्ज कर लोगा आप अपने रेट पर काम बरूगे रेट की नीचे नीचे नीचा पो डिज़ेगा ठीक यह ठीक है बुलेंगे चलिए बाकि लोग और कुन बोलना चाहेगा यह बेसिक हमें कर दिया अब डिख्ट डिफिए जो आप करो अँछली जी बोलिए यह ऐलो अपको ना अपकी गड़ोल पता होते है कि आपको क्या करना है वह आपको पक्का पता होता है कि हाँ इस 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 थेसंगे इन के दन तो बीग बिड़न और उसके इसाब से आपको रिजल्ट मिलते हैं, बट उतने, मतलब आपका जो पोटेंशिल है, उससे थोड़ा और ज्यादा मिलते हैं, एक अनलिस के आपने, वो कुछ बोलना चाहते हैं, उनका कहना है, आपकी गोल्स आपको पता होते हैं, ऐसा कोई भी रैंडम गोल आप नहीं लिखते हो, या बगणी जी, ग्रेट, बगणी जी भुले क्या अनलिसिस का अगया है, यहाँ पर एक छोटा यह है, तर मैं गोल्स मेरे है, बहुत सारे, तो I am trying to achieve it, but वो, like, क्या बोलते हैं, कन्वर्ट हो पाएंगे या निया, आपकी तो रैंगे तो उस लेवल पे नहीं होंगे, जिस ल प्लैन कर रहे हो तो स्कोड़ा तो पकाएगा ऐसा आएगा इसा आएगा इसा जरू आएगा इसा जो यह बताती है इस रिस्ट वाच को पहनने के बाद यह कामफर्टेबल है नए लोगों के साथ जूणने में इसलिए उनसे कॉम्मिनिकेट कर सकते हैं यह उसको वाच उनको वहाँ पर हेल्प आउट करेगी बहुत अच्छा बहुत अच्छा जी आपके एफ़र्ट में बहुत ज्यादा आप क्वालिटी में विश्वास रखना है कि क्वालिटी एफ़र्ट लगाना है और क्वालिटी डिलिवरी देना है तो क्वालिटी आपके है बहुत अच्छी है वाब बुड़ आने देसे कहते हैं कि आप जब भी काम देऊगे किसी को भी तो मेक्शूर करोगी कि वह अच्छा ही जाए उसमें कि इससे पर कॉम्प्रम राइस में जाएगा यस यस गूड़ आख बढ़ आ लिख सेप्ने अप्रिंसेफल्स पर काफी बिलीव करते ओर काफी कंटेद्स में के लिए यहां काम कि लिए हमेशा कंटेड रहते हैं यस-चरी JAMES कर Unless it के लिए committed होते हो क्या तो बना नहीं कर पाएंगे आप काफी और नहीं तरफ से आई चीट के लिए येस आप अपने काम को बहुत एक कुरेसी की साथ करना चाहते है ये ये ट्राइट तो डू मैं वर्क वेरी सिंसिर्ली काफी पंचुल भी आप अब इसमें और एक चीज ऐसी है इस वाच के अंदर जो शाइद आप लोगों ने देखी नहीं देखी मुसको नहीं पता बात बात पार्टिसिपंट बट इनको ना काम के अलाव भी ना बहुत सारी चीजों पर अटके हुए किस तरह के वो काम है लेकिन यह वाच दिखाता है विव जी की काम तो है लेकिन इसके अलावा भी आपके लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो है वो हो रहे हैं आप बिजी है अन्य सारी चीजों में बहुत साथ बिजीनेश जो आपकी लाइफ में दिखता है वोटिकल से तरह लग वोटिकल जैसे अभी मैं अड़िजमेंट का बिजनस कर रहा हूं इसके साथ ही मैं आप ट्राइंग टॉलप आउट माइब ब्रदर तो सेट अप बेकि अठी बीजी है आपको अनलिस का स estate नाट था अजल वका टो आप को अशु को योड़ी कैसे हम अटी सिंदगा अपको अनलिसे हूव उटर ओड ले एले लिए ट्काय्टिर ले टॉर्त अधियर गिज 대해서 अमेजिंग परफॉर्मंस वाल फ्यू है ना बहुत अच्छा है देखो किसी भी इंसान के बारे में बिना उसको पता हम पहली बार मिल रहे हैं पहली बार सिर्ट वार्च उसकी परसंटी को परिटिक कर रहे हैं और विस्सी बात है कि दो मेहने पहले उन्हें ने खरीज़ा है अगर छे महने के पहले से रिस्समाच के पास है तो उनको गारंटी हो ते और रिजल्त अमेजिं होते हैं और अगर छे महने के अंदर का विस्समाच और देले खरीटाए दो मेहने तीन मेहने चार मेहने तो तोड़ा उपर नीच होगा because it still yet to manifest all the things in their life. तो बहुत अच्छा आप सभी लोगा ने तो पुछ जो आपका फिलिंग है अभी अफर दूइंड आपके लिए टीप है कि जब ही बार हम मैं भी करता हूं बट मैंने यह एक्सप्रेंसे सीखा है कि जब हम अनलीसिस करते है तो जब एक अनलीसिस करते है उसका थोड़ा समय देना पड़ता है ताकि सामने वाला जो सुन रहा है उसको भी समझे उसको लेके अरे हां मैं आपका कहना क्या है या हम नहीं पूछ लेना चाहिए कि यह आप से किस point of view से वा बात बोल रहे हो तो उस चीज़ को adjust करने में भी उन लोग को वक्त लगता कई बार आपने जसे जब आप सीख रहे थे सीखते समय में कही सारा अलगला तरग आपके साथ कर रहा है तो आपको भी शुरुआत के दो तीन दो समझा नहीं कि मैं क्या बोल रहा ह क्या कह रहा हूं तो अमने ऐसे जब अनलिजम कर रहे है न तो हमने भी सामने में को थोड़ा समय देना चाहिए समझने का जनरली इसे बाकी वंदा आपने भी किया अभी लास में उसके पहले भी थोड़ा बड़ा आगे चिल के और कीजेगा तो आपको मजा है यस कैसे लग का निलिजी आपको आपके साथ निदी में कुछ करना बहुत बड़ी बात है यस अगरी कि आप बड़ अच्छा भी कर रहे हो यस निशाज आपके लिए कैसा था लोग जादा पॉजिटिव वाइब्रेशन महसूस कर रही हूं लग रहा है कि ब्लेसिंग बढ़ रही है था अच्छा लग रहा है और ने ने वग्च, ने श्रेंज, मतलब से स्थेंजिय के साथ में डायरेक्ट बात करना यह एक अलग novvy एक्सिरियंस है और लाइव राके बात करना ज्यादा अच्छा पिरियंस है थाला अज्णी तो रहा है थांच्छानीश कि लिए but this is a totally different experience and with you, वो समझ में आ रहा है कि कहां से कैसे अनलाइज करना चाहिए चीज़ुन को, कैसे बताना चाहिए और वो उसके प्रोफेशन से कैसे कनेक्ट करना है परसन के, that is a wonderful learning, sir. आज तुमने बहुत ऐसे अनलाइसिस किया न, जहाँ पे, जहाँ आपने लेट जोइन किया, क्यूंकि लेक्ट मैं कुछ चीज़ मिस्स नहीं कर सकती थी, and I was hoping कि और स्ट्रेच हो, जब में को मैंसेज मिला, this would be a last moment, तो I just thought कि अगर मुझे मुझे मौका भी मिल जाता है, एंटर करने का, तो I would wish to be a part of the team, sir. And sir, जो experience मैंने करा है, sir, wrist watch में, new watches के साथ में भी, like I told you that I was a person who have left a wearing watch, and जो watch मुझे मिली by my husband, and you told me that, वो subconsciously मैंने attract करा था, तो that was a thing, sir, कि subconsciously हम वही चीज़ अट्राक करते हैं, जो हम चाहते हैं, लाइफ में, beautiful, so I would be waiting for next time, and hopefully I would be the first person to join. Great, great, thank you. और सभी जो वीवर से उनका भी मैं धन्यवाद करता हूँ, कि आप लोगो ने हम खुद देखा और हमारे जो अनलीसिस से उसको सुना, और हम लोग उमीद करते हैं, आशा करते हैं, कि आप लोग हमारे आने वाले जो नए आप लोग सीखेंगे भी इसको और अपने लाइफ में इंप्लिम्मेंट करेंगे, जैसे यह बागे लोग भी कर रहे हैं, so till that time, thank you very much once again, and let's meet on next Wednesday, same time, same place, तो अगला Wednesday भी हम से करेंगे, तो आप आपने से भी काफे लोग आएंगे, और जो existing panelists है, वो भी आएंगे इसमें, ठीक है, चले फिर thank you very much, thank you sir, thank you sir,